दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि phase और neutral आपस में जुड़ने पर short circuit क्यों होता है, sparking क्यों होती है। लेकिन जब वहीं इन दोनों phase और neutral के बीच में इलेक्ट्रिकल appliance लगाते हैं तब सर्किट कंप्लीट हो जाता है और short circuit नहीं होता। लेकिन क्योंकि तब भी देखा जाए तो आखिरकार phase और neutral appliance के माध्यम से जुड़ तो रहे ही हैं इनडायरेक्टली, तब short circuit नहीं होता। ये सवाल इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू में बहुत बार पूछा जाता है, तब क्या जवाब देंगे? अगर आपको इसका आंसर देना है तो दो लाइन में जवाब दे सकते हैं। पहला, appliance के रेजिस्टिव लोड के कारण voltage drop होता है, इसी कारण short circuit नहीं होता। वहीं दूसरा जवाब ये देंगे कि phase और neutral जुड़ने पर सर्किट इसलिए short circuit इसलिए होता है क्योंकि वायर की कैपेसिटी से ज़्यादा एकदम से सर्किट में Current आ जाता है, तभी sparking होती है। मुझे पता है आपकी कन्फ्यूज़न अभी दूर नहीं हुई है, चलिए इस वीडियो में डिटेल में बताते हैं। दोस्तों, Current हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ फ्लो होता है। हायर पोटेंशियल phase है और वहीं neutral लोअर पोटेंशियल है। वैसे ही बैटरी में हायर पोटेंशियल पॉजिटिव टर्मिनल है, वहीं नेगेटिव टर्मिनल बैटरी का लोअर पोटेंशियल है। तो बैटरी का एग्जांपल देकर समझाना चाहता हूँ। प्लस ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी है। अब आपने देखा होगा जब भी कोई बारीक सा वायर इन दोनों टर्मिनल के बीच में पॉजिटिव और neutral नेगेटिव टर्मिनल के बीच में लगाते हैं तो वायर जल जाता है, उड़ जाता है, क्योंकि वायर की उतनी कैपेसिटी नहीं है Current कैरी करने की। short circuit की कंडीशन में बैटरी में जितना भी कर, मैक्सिमम Current होता है पॉजिटिव टर्मिनल से निकलकर उस वायर से होता हुआ नेगेटिव टर्मिनल में डिस्चार्ज होने की कोशिश करता है और वायर की उतनी Current कैपेसिटी Current ले जाने की कैपेसिटी नहीं है तो वायर जल जाती है। अब दूसरा केस देखते हैं। अगर मोटी वायर या कहें ज़्यादा स्क्वायर एम एम की केबल से बैटरी के टर्मिनल को शॉर्ट किया जाए तो क्या होगा। सपोज़ टेन स्क्वायर एम एम की केबल है एल्युमिनियम की और इसकी Current कैरिंग कैपेसिटी 20 से 25 एम्पियर होती है। वहीं 12 वोल्ट की बैटरी 5 एच की है और मैक्सिमम 5 एम्पियर Current देगी टर्मिनल शॉर्ट करने पर। तो 10 स्क्वायर एम एम की केबल से जब बैटरी को शॉर्ट करेंगे तो वायर बस थोड़ी सी गर्म होगी, क्योंकि वायर 20 से 25 एम्पियर तक Current कैरी कर सकती है, ले जा सकती है और बैटरी मैक्सिमम 5 एम्पियर Current देगी तो वायर को कुछ नहीं होगा, बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगी। तो ये भी एक तरह से हायर पोटेंशियल और लोअर पोटेंशियल के बीच में short circuit ही तो है। डिपेंड करता है वायर की Current कैरिंग कैपेसिटी कितनी है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि पावर सप्लाई के मैक्सिमम Current से वायर की Current कैरिंग कैपेसिटी अगर कम है तो short circuit होगा, अदरवाइज़ अगर केबल उतना Current लोड से ले सकती है, झेल सकती है, उसकी Current कैरिंग कैपेसिटी उतनी है तो sparking नहीं होगी short circuit की कंडीशन में। दूसरा एग्जांपल देकर समझाता हूँ एसी में क्या होता है। हमारे यहाँ जो सप्लाई आती है घर तक वो थ्री phase में आती है पोल तक, और लेकिन हर कॉलोनी को अलग-अलग phase से सप्लाई दी जाती है। कुछ घर का phase सेम होता है, कुछ का दूसरे phase से और कुछ का तीसरे phase से। अब ये सप्लाई हमारे लोकल एरिया का ट्रांसफार्मर होता है वहाँ से मिलती है उसकी सेकेंडरी वाइंडिंग से जो स्टार में कनेक्टेड होती है। तीन वायर phase की है होती है और एक वायर neutral की, और उस स्टार पॉइंट के जंक्शन से उस neutral वायर को अर्थ में डिस्चार्ज ग्राउंड किया होता है। और यही तीसरी वायर neutral की है, ये भी घर तक आती है। सपोज़ करें ट्रांसफार्मर अगर 100 केवीए का है तो मैक्सिमम ट्रांसफार्मर हर phase में कितना करंट दे सकता है, इसको इस फार्मूले से कैलकुलेट कर लेते हैं। तो फार्मूला आप देख सकते हैं, कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी लगभग 140 एम्पियर हर phase में ट्रांसफार्मर करंट दे सकता है। तो हमारे घर तक ये जो वायर है इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी लगभग 140 एम्पियर से ज़्यादा होगी। वहीं आजकल हर घर में जो मीटर लगे हैं डोमेस्टिक में, तो उनकी करंट रेटिंग 5 से 20 एम्पियर तक होती है। तो मान लेते हैं कि 20 एम्पियर है एक मीटर की करंट कैरिंग कैपेसिटी, तो एक घर में मैक्सिमम 20 एम्पियर करंट यूज़ हो सकता है। ऐसे ही उस phase में मान लीजिए कि सात घर जुड़े हुए हैं तो टोटल करंट टोटल करंट हो जाएगी 20 एम्पियर इंटू सेवन, यानी one one forty ampere current सात घर एक साथ इस phase से करंट लिया जा सकता है। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि सभी घर में एक साथ इतना लोड एक साथ कनेक्ट हो 20-20 एम्पियर। यहाँ पर ज़्यादा भी घर हो सकते हैं। यहाँ पे मैंने सात घर लिए हैं, तो मान लीजिए कि सात घर हैं और रेटिंग भी कुछ अलग हो सकती है। तो ये समझने के पर्पज़ से मैंने एक एग्जांपल देकर समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे सात घर हैं, तो जो पोल से कनेक्शन लेते हैं मीटर तक लगभग आठ से दस स्क्वायर एम एम की केबल कनेक्ट करते हैं इसमें, जो पोल से कनेक्शन होता है मीटर तक। और ये आठ से दस स्क्वायर एम एम की केबल एल्युमिनियम की केबल होती है, मैक्सिमम बीस से पच्चीस एम्पियर करंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं इसमें, इतनी इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है। अब मीटर के बाद घर में टीवी यूज़ करते हैं, लगभग एलईडी टीवी हो गया जो अट्ठारह वाट का है, तो मैक्सिमम मैक्सिमम करंट ढाई सौ वोल्टेज पर वो पॉइंट जीरो सेवन एम्पियर लेता है। वहीं हंड्रेड वाट का बल्ब हो गया तो लगभग ढाई सौ वोल्ट पे पॉइंट फोर एम्पियर करंट लेता है, और एक सौ पचास वाट का फ्रिज हो गया तो पॉइंट सिक्स एम्पियर करंट लेता है। तो टोटल अगर इस करंट को जोड़ेंगे तो one point zero seven ampere आएगा। और इन सभी को one point five square M M copper cable से आसानी से चलाया जा सकता है, क्योंकि one point five square M M की कॉपर केबल में मैक्सिमम चार से लेकर छः एम्पियर तक करंट फ्लो हो सकती है आसानी से। तो घर में one point five square M M जहाँ जहाँ टीवी और बल्ब, फ्रिज और कूलर चलाना होता है तो वहाँ वहाँ one point five square M M की केबल से वायरिंग कर देते हैं। वहीं एसी, प्रेस और गीज़र हंड्रेड वाट, थाउजेंड वाट के होते हैं तो लगभग आठ से दस एम्पियर करंट लेते हैं। तो ढाई two point five square M M copper cable का कनेक्शन देते हैं। जहाँ जहाँ एसी और प्रेस और गीज़र चलाना होता है तो वहाँ ढाई स्क्वायर एम एम केबल कॉपर की केबल से चलाया जा सकता है, क्योंकि ये 2.5 स्क्वायर एमएम की केबल की करंट कैरिंग कैपेसिटी 10 से 12 एम्पियर तक होती है। मैक्सिमम इतना करंट ढाई स्क्वायर एमएम की केबल से निकाला जा सकता है। अब मान लीजिए कि हमने एलईडी टीवी phase और neutral के बीच में कनेक्ट कर दी तो होगा क्या, टीवी के अंदर रेजिस्टेंस भी यूज़ हो रहा है, कैपेसिटर भी यूज़ हो रहा है, इंडक्टर भी यूज़ हो रहा है। तो इन सब का जो कंबाइंड रेजिस्टेंस होगा उसको इम्पीडेंस बोलते हैं। तो टीवी का जो सर्किट है वो 200 जो 20 वोल्टेज जो आ रहा है phase से, उसका मैक्सिमम हिस्सा वो इस रेजिस्टिव लोड इम्पीडेंस की वजह से ड्रॉप हो जाएगा, यूज़ हो जाएगा। और जो दूसरा जो टर्मिनल है टीवी का, उसमें जो वहाँ पे वोल्टेज मिलेगा, अगर चेक करेंगे तो लगभग दस से बीस परसेंट ही वोल्टेज मिलेगा, ढाई सौ वोल्टेज का लगभग बीस से तीस वोल्टेज मिलेगा। तो आप कभी भी एक phase किसी भी appliance का आप phase में कनेक्ट करना और दूसरा neutral में मत कनेक्ट करना, इन दोनों टर्मिनल के बीच में आप वोल्टेज चेक करना, जो मैक्सिमम वोल्टेज होगा वो उस appliance में पहले ही ड्रॉप हो जाएगा वहाँ पे, और जो बाकी बचा हुआ वोल्टेज होगा वो मीटर में शो करेगा, लगभग बीस से तीस परसेंट, मतलब तीस से बीस से तीस वोल्टेज ही दिखाएगा। और वहीं जब आप उस appliance के बीच में voltage drop चेक करेंगे तो लगभग 200 वोल्टेज, 190 voltage drop बीच में दिखाएगा, मतलब जो वोल्टेज दिखाएगा ये ड्रॉप वोल्टेज दिखाएगा लोड में। तो लोड के कारण होता है ऐसा। चाहे आप कोई सा भी लोड कनेक्ट कर लें, TV, fridge, bulb, fan, voltage drop appliance के अनुसार कम ज़्यादा हो सकता है। इसको चेक भी कर सकते हैं। क्या करना है, appliance का एक टर्मिनल आप phase में कनेक्ट करना है और दूसरा neutral वाले में मत कनेक्ट करिए, और इन दोनों के बीच में मल्टीमीटर लगा के चेक करना है। तो अब इन दोनों के बीच वोल्टेज चेक करेंगे तो वोल्टेज जो शो होगा वो 20 से 30 वोल्टेज आएगा, मतलब बाकी appliance के लोड के कारण पहले ही voltage drop हो गया है। एलईडी टीवी कनेक्ट है तो मैक्सिमम करंट रेजिस्टिव लोड के अनुसार पॉइंट जीरो सेवन एम्पियर लेगी ढाई सौ वोल्टेज, जो ढाई सौ वोल्टेज आ रहा है उस सर्किट के लिए। अब ये जो करंट है ये लोड के अनुसार ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि 220 वोल्टेज में मैक्सिमम 140 एम्पियर करंट single phase से ले सकते हैं हैं उस वायर में, क्योंकि ट्रांसफार्मर से उस phase में 140 एम्पियर करंट आ ही रहा है, जैसे कि आपने सर्किट डायग्राम में देखा। तो उतनी कैपेसिटी भी तो होनी चाहिए उस वायर की करंट लेने की। वहीं एसी हो गया और गीज़र हो गया और प्रेस हो गया, उसके सर्किट 220 वोल्टेज पे 8 से 10 एम्पियर करंट लेते हैं। तो ये सर्किट पे डिपेंड करता है वो 250 वोल्टेज पे कितना करंट खींच खींच सकता है, और उसके वायर पे डिपेंड करता है कितना वो करंट कैरी कर सकता है। तो आपने लोड तो आपने देखा कि लोड के अनुसार रिक्वायरमेंट होता है। तो आपने देखा मैक्सिमम voltage drop तो appliance में ही हो जाता है, तो बाकी बचा 20 से 30 वोल्टेज जो बाद में मिलता है उसकी उतनी इंटेंसिटी नहीं होती। इंटेंसिटी इसलिए नहीं होती तो मैं बताता हूँ, जैसे कि आप ये चार्जर कनेक्ट कीजिए, देखो phase इसमें आ रहा है और उसमें मैंने चार्जर कनेक्ट करा और दूसरा जो इसका टर्मिनल अगर उसमें टच भी करूँगा तो मुझे करंट नहीं लगेगा, क्योंकि मैक्सिमम voltage drop तो चार्जर ने पहले ही कर दिया उसके सर्किट में।
दोस्तों ये एक्सपेरिमेंट ट्राई मत करना, खासकर टीवी, एसी, फ्रिज और प्रेस का रेसिडुअल करंट भी ज़्यादा होता है, वो इलेक्ट्रिक शॉक दे सकता है। तो वो जो बाद में जो वोल्टेज मिलता है उसकी इतनी इंटेंसिटी नहीं होती और जो करंट आ रहा होता है तो वोल्टेज के अनुसार उसका इम्पैक्ट उतना नहीं होता। तो वोल्ट मतलब कहने का मतलब यह है कि वोल्टेज प्रेशर की तरह काम करता है, जितना ज़्यादा वोल्टेज होगा उतना ज़्यादा करंट का इम्पैक्ट होगा, चाहे करंट पॉइंट ज़ीरो सेवन एम्पियर क्यों ना हो। 220 वोल्टेज में point zero seven ampere current भी डेंजरस हो सकता है। वहीं 20 से और 30 वोल्टेज पर यही करंट पॉइंट ज़ीरो सेवन एम्पियर उतना पावरफुल नहीं होगा। तो वहीं एक और एग्जांपल देकर समझाता हूँ। छोटे से पत्थर को अगर हल्के से फेंकेंगे तो उसका इम्पैक्ट उतना नहीं होगा, बहुत कम होगा, लेकिन बहुत तेज़ी से फेंकेंगे तो उसका इम्पैक्ट ज़्यादा होगा क्योंकि उसकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो वोल्टेज प्रेशर है और उसका इम्पैक्ट करंट के ऊपर पड़ता है, उसी के अकॉर्डिंग फ्लो करती है करंट। करंट की इंटेंसिटी वोल्टेज पर डिपेंड होती है। करंट कम ज़्यादा होने से थोड़ा फ़र्क पड़ता है, लेकिन वोल्टेज डिसाइड करता है कि इम्पैक्ट कैसा रहेगा। तो जब appliance में मैक्सिमम voltage drop हो जाता है phase और neutral के बीच में, तो appliance चाहे जितना करंट कंज्यूम करने वाला हो, क्योंकि appliance के बाद बहुत कम वोल्टेज बचता है, कम वोल्टेज में करंट ज़्यादा होने पर उसकी इंटेंसिटी उतनी नहीं है और इसी कारण करंट neutral में डिस्चार्ज हो जाता है बिना sparking के। तो इस तरह करंट कम, इस तरह सर्किट कंप्लीट होता है। करंट हायर पोटेंशियल से appliance में जाता है और appliance में उस वोल्टेज का मैक्सिमम voltage drop हो जाता है। appliance अपनी रेटिंग के अकॉर्डिंग करंट सप्लाई से लेता है और appliance के बाद बहुत कम वोल्टेज बचता है, जिस, जिसकी इतनी इंटेंसिटी नहीं होती कि sparking हो सके। कम वोल्टेज के कारण आसानी से करंट neutral में जाकर डिस्चार्ज हो जाता है और क्योंकि neutral ज़ीरो पोटेंशियल होता है, आखिरकार neutral लोकल एरिया के ट्रांसफार्मर से के माध्यम से अर्थ में डिस्चार्ज, अर्थ में neutral वायर को गाड़ा हुआ होता है, तो इस तरीके से neutral वायर का पोटेंशियल ज़ीरो होता है। तो दोस्तों आपको पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि phase और neutral के बीच में appliance जोड़ने पर क्यों नहीं short circuit होता। वहीं अब बात कर लेते हैं कि phase और neutral को डायरेक्ट जोड़ने पर short circuit क्यों हो, जा, हो जाता है, तो उसी पर देखते हैं। वहीं दूसरी कंडीशन, जब phase और neutral को आपस में डायरेक्ट अगर जुड़ जाए तो sparking क्यों होती है, short circuit क्यों होता है। सपोज़ कीजिए कि 1.5 स्क्वायर एम एम की केबल है, ये गलती से neutral वायर में जुड़ जाए तो इलेक्ट्रिक sparking होगी। short circuit में होता क्या है, करंट को डिस्चार्ज होने के लिए बिल्कुल साफ रास्ता मिल जाता है, लो रेजिस्टेंस पाथ। ऐसे में उस phase में जितना भी मैक्सिमम करंट ट्रांसफार्मर से आ रहा है, जैसे 140 एम्पियर एक phase में है तो इतना 140 एम्पियर करंट short circuit वाली जगह में phase से neutral में डिस्चार्ज होने लगता है। ऐसे में इतना ज़्यादा करंट ना, ना ही 1.5 स्क्वायर एम एम की केबल और पोल से मीटर के बीच में 10 स्क्वायर एम एम की केबल नहीं झेल पाएगी। तो हमारे घर में मीटर के बाद फ्यूज़ कनेक्ट होता है, मान, मान लीजिए 5 एम्पियर का फ्यूज़ है तो वो फ्यूज़ जल जाएगा, क्योंकि सबसे पहले वायरिंग में जो सबसे कमज़ोर हिस्सा होता है वायर का, वो वही वायर पहले जल जाती है। तो फ्यूज़ सबसे कमज़ोर हिस्सा है तो फ्यूज़ जल जाता है। वहीं अगर एमसीबी कनेक्टेड है तो एमसीबी ट्रिप कर जाएगी। मान लीजिए फ्यूज़ भी कनेक्टेड नहीं है और एमसीबी भी कनेक्टेड नहीं है, तो short circuit में फ्यूज़ और एमसीबी माइक्रो सेकेंड में जल जाते हैं या ट्रिप कर जाते हैं। अगर ये दोनों नहीं है तो होगा क्या, जहाँ जहाँ से केबल जॉइंट है वहाँ से जल कर टूट जाएगी, या जहाँ पर दोनों phase और neutral वायर दोनों आपस में जुड़ रहे हैं तो वहाँ के जॉइंट से केबल मेल्ट होकर सर्किट ब्रेक कर देगी। अगर ऐसा नहीं होता है अगर ऐसा नहीं होता है तो सबसे पहले 1.5 स्क्वायर एम एम की केबल जलेगी, फिर 10 स्क्वायर एम एम की केबल जल जाएगी, जल सकती है। करंट कैरिंग कैपेसिटी के अनुसार कम करंट कैरी करने वाली केबल पहले जलेगी तो फ्यूज़ और एमसीबी माइक्रो सेकंड में ट्रिप कर जाते हैं। अगर ट्रिप ना करें तो ये मैक्सिमम करंट घर की वायरिंग में अगर एक से दो तीन सेकंड के लिए भी फ्लो कर गया तो समझिए कि घर की वायरिंग पूरी फूक जाती है। तो ट्रांसफार्मर से पोल के बीच में जो वायर है वो 140 एम्पियर से ज़्यादा करंट कैरी कर सकती है, इसीलिए उसको कनेक्ट किया हुआ है, उस पर फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आपके मन में तो आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें short circuit होने पर भी इलेक्ट्रिकल sparking ना हो। तो मैंने यही तो मैं यही कहूँगा कि जितना भी मैक्सिमम करंट उस phase में आ रहा है उतने ही स्क्वायर एम एम की केबल हो। जैसे कि 140 एम्पियर, ये वाला केस ले लेते हैं, 140 एम्पियर की करंट अगर आ रही है उस एक phase से तो केवल लगभग 200 एम्पियर तक करंट कैरिंग करंट कैरी करने की वाली होनी चाहिए, मतलब 200 एम्पियर तक करंट वो झेल सके। वहीं जो neutral है, neutral की भी कैपेसिटी इतनी होनी चाहिए कि वो 200 एम्पियर तक करंट झेल सके। तब इन दो वायर को अगर शॉर्ट करेंगे तब आसानी से 140 एम्पियर करंट phase और neutral के बीच में आसानी से जा सकता है। short circuit कर की कंडीशन में होता क्या है कि इलेक्ट्रिसिटी का जितना भी मैक्सिमम करंट होता है अर्थ में neutral में डिस्चार्ज होने की कोशिश करता है, तब आसानी से 140 एम्पियर करंट phase और neutral वायर में जा सकता है। तब अगर उस दौरान short circuit करेंगे, जोड़ेंगे तो short circuit और इलेक्ट्रिकल sparking नहीं होगी, क्योंकि दोनों वायर के बी दोनों वायर की करंट कैरिंग कैपेसिटी 200 एम्पियर है और करंट जो फ्लो हो रहा है वो 140 एम्पियर phase से neutral में होकर अर्थ में डिस्चार्ज हो रहा है, तो वायर को कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसा कि बैटरी में मैंने बताया था, ज़्यादा स्क्वायर एम एम की केबल से बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है और वैसे ही नॉर्मल केस में 140 एम्पियर करंट आपने देखा होगा हर phase में से होकर हर घर में करंट बट कर आखिरकार appliance के माध्यम से सर्किट कंप्लीट होता है और neutral में जाकर डिस्चार्ज होता है। तो वहाँ पे भी तो ये जो ट्रांसफार्मर से केबल पोल तक आ रही है 140 एम्पियर करंट, तब भी तो वो बेयर कर रही है, झेल रही है। लेकिन वो जब करंट डिस्ट्रीब्यूट होती है तो उस दौरान जब short circuit होता है तो उस केबल की करंट उतनी कैपेसिटी नहीं होती करंट कैरी करने की, और एक सौ इतनी इतना ज़्यादा करंट इंस्टेंट उसमें से पास होगा तो वो फूकने के चांसेस होते हैं। तो इसलिए short circuit की कंडीशन में sparking होती है। अगर करंट, अगर वायर की उतनी करंट कैरिंग कैपेसिटी है, जैसे मैंने अभी बताया था कि 200 एम्पियर तक करंट ले ले जा सके phase वायर भी और neutral वायर भी, अगर ऐसा कोई सिस्टम बने उसमें शॉर्ट करें तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, करंट आसानी से अर्थ में डिस्चार्ज हो जाएगा neutral के माध्यम से। तो short circuit डिपेंड करता है कि वायर कितना करंट झेल सकती है उस phase में जितना मैक्सिमम करंट आ रहा है। वायर की कम कैपेसिटी के कारण short circuit होता है। वहीं appliance phase और neutral के बीच में लगने पर appliance का voltage drop कर देता है, तो voltage drop के कारण करंट की उतनी पावर नहीं होती, आसानी से neutral के माध्यम से अर्थ में डिस्चार्ज हो जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि short circuit क्यों होता है और appliance लगाने पे short circuit क्यों नहीं होता phase और neutral के बीच में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और ऐसे ही आपके कंसेप्ट क्लियर हुए हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट जरूर करके बताइए कि कौन सा हिस्सा आपको इस वीडियो में बहुत पसंद आया, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।